Bhim army चीफ ChandraShekhar Ravan आज लखनऊ में मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि लखनऊ आने के पीछे क्या मकसद है। आज आप लखनऊ आए हैं, क्या मकसद है लखनऊ आने के पीछे? क्योंकि आप जहां जाते हैं गर्मी बढ़ जाती है, चाहे वो दिल्ली हो या फिर आज लखनऊ हो।
देखिए, मैं उत्तर प्रदेश में जन्मा हूँ, ये मेरी कर्म भूमि है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और सब लोगों को आने की इजाजत है। मेरी भी इच्छा थी, मैं भी चला आया हूँ। यहाँ प्रोटेस्ट चल रहे हैं। यहाँ तेईस तारीख के बंद पे जो रिजर्वेशन पे बड़ा बंद था, C N P R N R C के खिलाफ जो बड़ा बंद था, हमारे कार्यकर्ता को डिटेन किया गया। अपने कार्यकर्ता से बात करना, उसका हौसला बढ़ाना बहुत जरूरी होता है, उसके दुख सुख को जानना बहुत जरूरी होता है। मैं इसी उद्देश्य से यहाँ पहुंचा था, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ आया हूँ तो प्रशासन ने घेराबंदी करके मुझे नजरबंद कर दिया है। और अब मुझे अगर इस गेस्ट हाउस से भी बाहर जाना है तो प्रशासन की अनुमति लेनी पड़ेगी। ये लोकतंत्र नहीं है।
तो ये तो ठीक है ना कि प्रशासन आपको गंभीरता से लेता है, chandrashekhar ravan को गंभीरता से लेता है।
देखिए, प्रशासन को तो बहुजनों के सभी कार्यकर्ताओं को गंभीरता से लेना चाहिए, क्योंकि वो बहुत ईमानदार होते हैं और वो इतनी परेशानियों के बावजूद भी मूवमेंट चलाते हैं, तो सबको लेना चाहिए। यही तो नहीं लिए जा रहे थे, अब अब लेने लगे, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर ये हमारी समस्याओं को भी गंभीरता से लें तो ज्यादा अच्छा होगा। जिस तरह से यूपी में कानून का राज खत्म हो गया, लोगों को सताया जा रहा है। अभी कानपुर का मामला है कितना बड़ा। जिस तरह से हमारे लोगों पे एट्रोसिटी हो रही है और उनको जिम्मेदारी से नहीं लिया जा रहा है, उसके परिणाम ये हो रहे हैं कि लोगों का कानून के प्रति और सरकारों के प्रति जो है, जो विश्वास है वो खत्म होता जा रहा है।
सीए एनआरसी एनपीआर जिसके लिए आप दिल्ली गए थे, वहां भी आपकी अरेस्टिंग हुई, लखनऊ आज आप आए, क्या दिक्कत क्या है सीए सीए से? क्योंकि गवर्नमेंट कह रही है कि ये नागरिकता देने के लिए, नागरिकता लेने के लिए नहीं, इस पे बेवजह की राजनीति हो रही है, लोग अपनी राजनीति चमकाने की कोशिश कर रहे हैं इस पे।
देखिए, पंद्रह परसेंट लोगों की सरकार, हमारे लोगों पर राजनीति करने वाले हमें कम से कम ना बताएं कि हम राजनीति चमका रहे हैं नहीं चमका रहे हैं। और यूरोपियन पार्लियामेंट में वोट पड़ने वाली है इस पे, अमेरिका की तरफ से भी नसीहत है। अगर देश के लोग ही इनको बेवकूफ नजर आते हैं तो विदेशों के लोग तो बेवकूफ नहीं है। ये डेमोक्रेटिक कंट्री है, इस देश में कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान की हत्या करके कानून बनाए जा रहे हैं। विधि के समक्ष आर्टिकल चौदह सबको समानता देता है, फंडामेंटल राइट है, उसे खत्म किया जा रहा है। झूठे लोग हैं। प्रधानमंत्री कहते हैं एनआरसी पे कभी कोई बात नहीं हुई छह साल में। गृह मंत्री छह बार पार्लियामेंट में बोल चुके हैं, किरण रिजिजू बोल चुके हैं। दो हज़ार तीन के सिटीजनशिप रूल्स हैं जो ये बताते हैं कि हम एनआरसी करेंगे, एनपीआर से डाटा लेंगे।
इस देश में बहुजन समाज के लोगों का जो जागरूक हो गए, उनके वोट को अधिकार को छीनने की तैयारी है, जिससे लोकतंत्र में ये स्थाप, ये सत्ता में स्थापित रहे और बहुजन तड़पता रहे। हमारे लोगों को समझ आ गया। एक अच्छी बात ये हुई है कि इस देश का दलित, इस देश का पिछड़ा, इस देश का मुसलमान, इनके द्वारा बनाए गए कानूनों से समझदारी लेके एकजुट हो रहा है और जिस दिन एकजुट हो जाएगा उस दिन ये दिल्ली की गद्दी से भी बेदखल हो जाएंगे।
सीएए को लेकर जब आप दिल्ली पहुंचे थे तो आरोप लगा कि भड़का रहे हैं चंद्रशेखर, हिंसा फैलाने के, उसके बाद दिल्ली दंगा हुआ। कौन जिम्मेदार है दिल्ली दंगे के लिए? कई लोगों ने अपनी जानें गंवाई, पुलिसकर्मियों ने अपनी जान, हर समाज के लोगों ने अपनी जान, कौन जिम्मेदार, किसको मानते हैं चंद्रशेखर जिम्मेदार?
20 दिसंबर को मेरा हमारा आंदोलन था, 25 दिन मैं जेल रह के आया। मेरे ऊपर आरोप था कि मैंने भड़काऊ भाषण दिया है। जब कोर्ट से पूछा गया कोई जवाब नहीं था पुलिस के पास। कॉन्स्टिट्यूशन का प्रिम्बल मैंने पढ़ा था, देश कॉन्स्टिट्यूशन तो चल रहा है, उसका प्रिम्बल पढ़ना अपराध नहीं है। लेकिन इनके नेताओं ने, उत्तर प्रदेश के सीएम ने जैसे भाषण शैली का प्रयोग किया, जिस भाषा शैली का प्रयोग किया, वो पूर्ण रूप से असंवैधानिक है। पॉलिटिकल भाषा भी नहीं है। गोली से नहीं माने, गोली से मानोगे, गोली मारो सालों को, देश के गद्दारों को। देश के गद्दार तो देश से बाहर होंगे, देश के अंदर जो गद्दार है ढूंढ लाओ। गृह मंत्री चाहते तो आधे घंटे में वो रुक जाती हिंसा। मैं ये भी बता दूं, जब देश की राजधानी में आपसे हिंसा नहीं रुक रही है 4 दिन 3 दिन, तो देश के ग्रामीण क्षेत्रों में जहां 90% बहुजन समाज रहता है, वहां आप अगर ऐसा माहौल बन जाए आपके जो भाषणों की वजह से, फिर उसकी कौन जिम्मेदारी लेगा? वो रोकना नहीं चाहते थे, पूरी साजिश करके इस एकता को तोड़ने के लिए कराया गया। और 23 तारीख का जो भारत बंद था, उससे लोगों का ध्यान हट जाए, उस पर चर्चा ना हो, रिजर्वेशन पे, S C S T OBC के अधिकारों की बात ना हो, इसलिए पूर्ण रूप से षड्यंत्र कराया गया। आम लोगों की जान गई, कोई नेता नहीं मरा है। और अगर देश के गृह मंत्री पे दिल्ली नहीं संभल रही तो देश क्या संभलेगा? उनको इस्तीफा देना चाहिए, मेरी ये राय है। तो मैं इससे दुखी हूं क्योंकि सरकार में वो बैठे हैं, सब कुछ उनके पास है, उनको किसी परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। खुद में कमिश्नर भी मजिस्ट्रेट है, उसके पास भी सारे ऑर्डर हैं, उसको भी किसी ऑर्डर लेने की जरूरत नहीं। लेकिन जब
कहने का मतलब इच्छा शक्ति नहीं थी सरकार के अंदर, करना नहीं चाहती थी सरकार।
इच्छा शक्ति नहीं थी, इच्छा शक्ति से बड़ी बात है कि षड्यंत्र उन्हीं का था। ये पूरा षड्यंत्र बीजेपी के लोगों ने, आरएसएस के लोगों ने मिलकर किया। प्लांट लोग आए थे, वहां के आम लोग कह रहे हैं, आपने मीडिया के लोग देखा भी होगा, वो ये कह रहे हैं कि हम आपस में नहीं झगड़ रहे हैं। और दिल्ली बड़े दिल वालों की बराबर में दंगा हो रहा, दूसरी गली में लोग एक दूसरे की बाहां से बांह पकड़े खड़े, भाईचारे कायम कर रहे हैं। इनकी साजिश कामयाब नहीं हो पाई है और अभी और भी साजिश करेंगे। जैसे जैसे बहुजन समाज एकजुट होगा वैसे उसे रोकने के लिए बहुत सारे तरह के प्रयास करेंगे।
जिस तरह भड़काऊ भाषण की बात कर रहे थे, भड़काऊ भाषण तो दोनों पक्षों से दिए गए, चाहे वो विपक्ष रहा हो या सत्ता पक्ष रहा हो।
जी,
क्या लगता है भड़काऊ भाषण पे अब इस देश के कानून को एक नई दिशा देने की जरूरत है, एक नया कानून लाने की जरूरत है, ताकि इस तरीके के भड़काऊ भाषण ना हो पाए?
विपक्ष में देखिए, बीजेपी के लोग बोलते हैं तो भड़काऊ भाषण नहीं होता।
कोई मैं, वो वो विपक्ष नहीं है, वो विपक्ष नहीं है।
नहीं, बोला तो वारिस पठान ने भी, बोला कांग्रेस के भी कई बोला तो कई कांग्रेस के नेताओं ने भी।
माने क्या जनता विपक्ष है। सीए एनपीआर एनआरसी पे जनता कोई पार्टी नहीं कर रही है आंदोलन, जनता आंदोलन कर रही है, जनता विपक्ष नहीं है, जनता विपक्ष को होना चाहिए था। उनके भाषणों पे आप बात करें। सवाल ये है, जो जज साहब चार लोगों पे एफआईआर करने का ऑर्डर करते हैं बीजेपी के नेताओं पे, उनका ट्रांसफर हो जाता है। जब जज साहब का ट्रांसफर हो जाएगा तो कैसे कानून की सुरक्षा होगी भाई? कैसे कोई नया कानून बन पाएगा? जब ऑर्डर करने वाले का ट्रांसफर कर दे, हम सब समझ रहे हैं। इस इन्होंने देश के सुप्रीम कोर्ट को, देश के हायर जुडिशरी में हाई कोर्ट को, देश की सारी संस्थाओं पे कब्जा कर रखा है और जो इनके हिसाब से नहीं चलता उनको इनका सामना करना पड़ता है। जनता इनके खिलाफ है और इसका आने वाले चुनाव में खामियाजा इनको मिलेगा।
आखिरी सवाल, जिस तरह बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्षा मायावती जी आपके ऊपर आरोप लगाती थी कि दलित समुदाय को बांटने का काम कर रहे हैं, बीजेपी की बी टीम की तरह का, अब आप अपनी पार्टी की भी घोषणा कर, कर, करने जा रहे हैं, क्या लगता है अब कहीं ना कहीं जो मायावती जी का एक स्टेटस बना था प्रदेश में, क्या कहीं ना कहीं चंद्रशेखर आजाद उसको टेक ओवर करेंगे, आगे निकलेंगे?
मैं उन्हीं के सपने को, जो सपना उन्होंने,
नहीं, उनका तो कहना, वो तो आपको अपना मानती ही नहीं, वो तो कहती हैं आप बीजेपी के बी टीम की तरह काम कर रहे हैं।
मैंने क्या कहा है, आप मिले बहन जी से कभी?
बहन जी से
इतने करीब बैठे कभी बात की है आपने?
नहीं, हमारे
नहीं की है ना, तो हमारी बात सुनिए ना। हम ये कह रहे हैं आपसे,
तो ट्विटर पे तो वो यही बोला करती सामाजिक रूप से,
हमने क्या कहा आपको? अब समाज ट्विटर पे सामाजिक रूप से नहीं होता। ट्विटर विरोध का और अपनी बात कहने का जरिया है। मैं आपसे जो कह रहा हूं उसको भी सुनिए, मैं आपके सामने बैठा। अगर हमारे घर का कोई बड़ा आपको डांटता है, आपको कोई नसीहत देता तो आपको उससे सीख लेनी चाहिए। वो हमारी बड़ी है, वो जो नसीहतें देती हैं उनमें भी हमारे लिए रास्ते होते हैं, कुछ बातें छिपी होती हैं और हम उन्हीं के दिखाए रास्ते पे चलने का काम कर रहे हैं। अब बहुजन समाज की मांग है, bhim army के पूरे कार्यकर्ताओं की मांग है, पार्टी बना के उनको खुलकर अपने लोगों के लिए काम करने का मौका मिले। और मैं संगठन से बड़ा नहीं हूं, मैं अपने लोगों से बड़ा हूं।
मतलब माना जाए मायावती जी से गठबंधन होगा, उन्हीं के साथ में चलेंगे आप।
मैंने क्या कहा? मैंने क्या कहा? मैं हमेशा बहुजन मूवमेंट के साथ खड़ा, मान्यवर साहब कांशीराम के दिखाए रास्ते पे चल रहा हूं। बाकी जैसा मैंने कहा, संगठन सबसे बड़ा था, संगठन का जो निर्णय होगा वो अंतिम होगा। चंद्रशेखर भी संगठन से बड़ा नहीं है और हमारे संगठन का एक बड़ा रूप है जो आपको जल्द ही पंद्रह तारीख को देखने को मिलेगा। धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ bhim army के चीफ chandrashekhar ravan, जिन्होंने बड़ी ही बेबाकी से सारे सवालों का जवाब दिया। साथ ही साथ सीएए और एनआरसी पे बोलते हुए chandrashekhar ravan का कहना था कि ये सरकार जो है वो दलित विरोधी है और सीएए एनआरसी लाकर सरकार दलितों की नागरिकता छीन रही है और ये एक षड्यंत्र है। chandrashekhar ravan ने इसे एक षड्यंत्र करार दिया। साथ ही साथ वो लखनऊ में मौजूद प्रोटेस्टर्स के पास जाना चाहते थे, जो लोग सीएए का विरोध कर रहे थे, लेकिन प्रशासन ने उनको जाने नहीं दिया। अब देखना होगा कि जो chandrashekhar ravan अपनी पार्टी की घोषणा करने जा रहे हैं, उत्तर प्रदेश की राजनीति में chandrashekhar ravan क्या कमाल कर पाते हैं, क्या पार्टी बना के वो दलित समुदाय की आवाज़ को उठा पाते हैं और किस तरीके से सब इस सरकार के सामने, इस समाज के सामने अपने को और अपनी पार्टी को स्टैंड कर पाते हैं। राजधानी लखनऊ से कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं अथर्व रस्तोगी, Expose India के लिए।
Hi guys, this is Neetu Chandra. You're watching me on Expose India. Keep watching.